Aham brahmasmi, वेद का यह एक प्रसिद्ध मंत्र है और यह मंत्र बृहदारण्यक उपनिषद में भी आता है, जिसका अर्थ है मैं ब्रह्म हूं। मैं ब्रह्म हूं मतलब हर कोई ब्रह्म है, ये इसका अर्थ है। तो इसको लेकर के एक मुझे कमेंट प्राप्त हुआ और कमेंट पढ़ करके मुझे ये लगा कि इस कमेंट पर वीडियो बनाना चाहिए। कमेंट कुछ इस तरह से है। भाई साहब दीपक कुमार जी का एक कमेंट है, लिखते हैं, धन निरंकार जी प्रभु जी, Aham brahmasmi. प्रभु जी अगर हम ब्रह्म हैं तो हमें पता क्यों नहीं चलता अगले पल क्या होने वाला है? इसके बारे में एक वीडियो बनाइएगा प्लीज। कमेंट को आपने पढ़ भी लिया होगा और सुन भी लिया होगा। ये पूछना चाहते हैं कि अगर मैं ही ब्रह्म हूं तो आगे क्या होने वाला है, हमें इस बात का पता क्यों नहीं चलता? मतलब ब्रह्म सर्वज्ञ है, सब सर्वज्ञाता है, भूत भविष्य वर्तमान सब कुछ ब्रह्म के अधीन है। आगे क्या होने वाला है ब्रह्म को पता है, पीछे क्या हुआ ब्रह्म को पता है, और वर्तमान में क्या चल रहा है सब कुछ ब्रह्म को पता है। क्योंकि क्योंकि ब्रह्म सर्वज्ञाता है, सर्वज्ञ है, सर्वशक्तिमान है और सर्वव्यापक है। और यदि हम ही ब्रह्म हैं, मैं ही ब्रह्म हूं, तो हमें क्यों नहीं पता चलता कि आगे क्या होने वाला है? प्रश्न तो महत्वपूर्ण है। क्या आप भी इस प्रश्न का उत्तर जानना चाहते हैं? तो फिर वीडियो में बने रहिए आप Naresh Chauhan के साथ। Aham brahmasmi ये वेद मंत्र है। जैसा कि मैंने पहले भी कहा, बृहदारण्यक उपनिषद में भी ये मंत्र आया है। इसमें तीन शब्द हैं, मैं, अहम जिसका अर्थ होता है मैं, दूसरा शब्द है ब्रह्म जिसका अर्थ होता है सर्वशक्तिमान परमात्मा, और तीसरा शब्द है अस्मि, अस्मि का अर्थ है हूं। मतलब इन तीनों शब्दों का अर्थ है मैं ब्रह्म हूं। अब जरा आप इस मैं पर गौर दीजिए। मैं, जितने भी मनुष्य दिखाई देते हैं सब अपने लिए मैं शब्द का इस्तेमाल करते हैं। जैसे नरेश, मैं नरेश, उधर वो राजेश, वो अपने लिए कहता है मैं राजेश, वो उधर अब्दुल्ला, वो अपने आप को कहता है मैं अब्दुल्ला। आप इस बात से इस बात का अंदाजा लगा सकते हैं कि जितने भी मनुष्य इस संसार में मौजूद हैं वो सारे के सारे अपने लिए मैं शब्द का इस्तेमाल करते हैं। मैं, मैं का अर्थ संस्कृत में अहम, Aham brahmasmi. तो आप यदि इसे विस्तार परिप्रेक्ष्य में देखें तो इसका अर्थ ये हुआ कि अनेक मैं हैं, मैं ब्रह्म, Aham brahmasmi, मैं ब्रह्म हूं। तो ब्रह्म अनेक हुए ना, ब्रह्म तो एक ही है। एको ब्रह्म दूसरो नास्ति, ब्रह्म एक ही है। परंतु तमाम परिप्रेक्ष्य में आप दूर तक जाएं तो आप देखेंगे कि जितने भी मनुष्य हैं वो सारे के सारे अपने आप को अहम ही समझते हैं, मैं ही समझते हैं, अहम ही समझते हैं, अपने आप को मैं ही कहते हैं। और जो शरीर के अंदर से जो मैं बोल रहा है, ये कौन है? ये बॉडी ना, ये जो अंदर से बोल रहा है, जो अपने आप को मैं कहता है, वो है जीव। और जीव कौन होता है? जीव होता है ईश्वर का अंश, अविनाशी है। ईश्वर अंश जीव अविनाशी। तो समस्त शरीरों में ईश्वर का अंश है, वो ईश्वर अंश है, अंश अंशी का अंश है। वो कह रहा है मैं ही ब्रह्म हूं। इसका अर्थ ये हुआ कि वो ये कहने का प्रयास करता है कि मैं जो हूं, अर्थात मैं जो जीव हूं ना, वो ब्रह्म ही हूं। मतलब मैं ब्रह्म का अंश हूं जो अब शरीरों में अलग-अलग रूप से मैं बोल रहा हूं। जिस तरह से आसमान में ये मान लिया जाए कि सूर्य एक है, वैसे तो अनंत सूर्य हैं आकाश गंगाओं में, हमारी मिल्की वे में, लेकिन हम अभी अपने सूर्य की बात कर रहे हैं कि हमारे धरती पर जो प्रकाश आता है वो केवल और केवल अपने ही सूर्य का आता है, बाकी किसी का नहीं आता। बाकी तारे आसमान में टिमटिमाते रहते हैं। हमारा जो तारा है, हमारा जो सूर्य है, हमारा जो सन है, उसी के प्रकाश से हम जीवित रहते हैं और इस धरती पर जीवन चल रहा है। तो हम यदि एक करोड़ बर्तनों में अलग-अलग पानी रख दें और उसे सूरज की धूप में रख दें तो सबके अंदर वो सूर्य दिखाई देगा। इसका अर्थ यह नहीं है कि उन बर्तनों में सूर्य है, उन बर्तनों में सूर्य का प्रतिबिंब है। ठीक इसी तरह से ये जितने भी शरीरधारी दिखाई दे रहे हैं, मैं केवल मनुष्य की बात नहीं कर रहा हूं, तमाम कीड़े मकोड़े, Jeev jantu, पक्षी पशु, पेड़ पौधे जितने भी हैं, ये सारे के सारे ब्रह्म के अंश हैं। इन सब में ब्रह्म का प्रतिबिंब प्रतीत होता है, दिखता है। ये स्वयं ब्रह्म अपने आप को समझें और ये अपने आप को ब्रह्म की तरह से दिखा भी सकते हैं, ब्रह्म ये बन भी सकते हैं, लेकिन उसके लिए रास्ता और है। वास्तव में ये क्या है? ये ब्रह्म के प्रतिबिंब हैं। ईश्वर अंश जीव अविनाशी, चेतन अमल सहज सुख राशि। ईश्वर का अंश है। तो वो जो जीव है वो अपने आप को कह रहा है कि मैं ईश्वर का अंश हूं, और वो अपने आप को ईश्वर का ही अंश माने तभी बात बनेगी। अपने आप को ब्रह्म माने तो बात बनने वाली है ही नहीं। वो अपने आप को ईश्वर का अंश माने तो फिर उसे अपने आप को समझने में मदद मिलती है। आगे क्या होने वाला है, ब्रह्म ही जानते हैं, लेकिन ब्रह्म का अंश जीव आगे क्या होने वाला है इसके बारे में उसे कुछ जानकारी है नहीं। आइए इस मंत्र के कुछ महत्वपूर्ण पहलुओं को समझने का प्रयास करते हैं। जो इस मंत्र को अपनाता है दरअसल वो आत्म साक्षात्कार की तरफ बढ़ता है, और जब वो आत्म साक्षात्कार की तरफ बढ़ता है तो उसे अपने वास्तविक स्वरूप को समझने में मदद मिलती है। इसका दूसरा महत्वपूर्ण पहलू यह है कि इस मंत्र को मानने पर ब्रह्म और जीव का अंतर मिट जाता है। ब्रह्म और जीव का अंतर मिट जाता है। वास्तव में जीव ब्रह्म का अंश है, लेकिन वो ब्रह्म कब बनेगा? वो ब्रह्म तब बनेगा जब वो जीव ब्रह्म में अभेद हो जाएगा। और इसका जो तीसरा महत्वपूर्ण पहलू है, वो महत्वपूर्ण पहलू यह है, वह है आत्मविश्वास। यह मंत्र व्यक्ति को आत्मविश्वास से भर देता है कि वो खुद ही ब्रह्म है। ये आत्मविश्वास उसके अंदर उत्पन्न होता है और फिर दृढ़ प्रतिज्ञा के साथ वो ये सोचता है कि मैं जो चाहें कर सकता हूं, यदि करने के लिए मैं प्रयत्न करूं, प्रयास करूं। और आप देखते भी हैं कि संसार में तमाम ऐसे लोग आपने देखे होंगे, तमाम ऐसे व्यक्ति आपने देखे होंगे जो पहले कुछ भी नहीं थे, लेकिन अपने आप को साध कर, अपनी चेतना को जगाकर, अपने आत्मविश्वास को प्रबल करके उन्होंने ऐसे ऐसे असंभव कार्य कर दिए जो साधारण इंसान जिनके बारे में सोच भी नहीं सकता। छांदोग्य उपनिषद में एक मंत्र आता है, तत् त्वम असि, तुम वही हो। वही कौन? ब्रह्म। तुम ब्रह्म ही हो। सूर्य की छवि उन बर्तनों में है तो वो सूर्य वास्तविक लगता है। अरे बर्तनों के अंदर दिखने वाले सूर्य है, तुम वही हो, तुम वही हो। अलग अलग बर्तनों में तुम वही हो, वही जो आसमान में दिखाई देता है। हे मनुष्य, हे मैं, हे जीव, तुम वही हो, वही जो सर्वत्र समान रूप से व्याप्त है, जो कण कण में है, जर्रे जर्रे में है, पत्ते पत्ते में है। तुम वही हो, तुम ब्रह्म हो। लेकिन ये भेद समझ में कैसे आता है? इसे समझना बहुत ना मुश्किल है और नो ना बहुत आसान है। इसके लिए आत्म साक्षात्कार की आवश्यकता है, अपने आप को साधने की आवश्यकता है। अपने आप को साधे बिना आप नहीं जान सकते कि आप ब्रह्म ही हो। अब बात रही वह कि जब जीव ही ब्रह्म है तो ब्रह्म तो चूंकि सबको जानता है, होने वाला भी, तो ये जो जीव है ये आगे होने वाली घटनाओं के बारे में क्यों नहीं जानता? दरअसल कबीर साहब एक स्थान पर कहते हैं, हेरत हेरत हे सखी गया कबीर हेराई, समुद समाया बूंद में सोकत हेरा जाही। अब समंदर बूंद में समा गया है तो अब वो बूंद समंदर जैसा दिखाई कैसे देगा? नहीं देगा ना। तो बूंद को दिखाई देने के लिए उसे पुनः समंदर ही बनना पड़ेगा। इसी तरह से जो जीव है उस जीव को ब्रह्म ही बनना पड़ेगा, लेकिन वो ब्रह्म बनेगा कैसे? वो तो चूंकि बूंद है, केवल कहने मात्र से कि मैं ब्रह्म हूं कोई जीव ब्रह्म नहीं हो जाता हो जाता। कोई बूंद यदि कहे कि मैं समंदर हूं तो केवल कहने मात्र से वो बूंद समंदर नहीं हो सकती। उसे समंदर बनने के लिए समंदर में जाना पड़ेगा, उतरना पड़ेगा, तब वो जाकर के समंदर बनेगी। ठीक इसी तरह से चूंकि जीव भिन्न भिन्न योनियों में भ्रमण कर रहा है, जैसा कि रामचरितमानस में तुलसीदास जी लिखते हैं, सुनहु तात यह अकथ कहानी, समुझत बनई न जाई बखानी। ईश्वर अंश जीव अविनाशी, चेतन अमल सहज सुख राशि। अब मैं आपको सीधे इन चौपाइयों के साथ रामचरितमानस के उत्तरकांड में ले चलता हूं, क्योंकि अर्थ जाने बिना ये भेद समझ में नहीं आएगा कि माया का पर्दा जीव पर किस तरह से पड़ा हुआ है और ये पर्दा कब हटेगा। और मैं बता दूं कि जिस दिन ये पर्दा हट जाता है उस दिन भविष्य भी दिखना शुरू हो जाता है एक साधक को, एक जीव को और एक मनुष्य को। रामचरितमानस उत्तरकांड पेज 1025 से आप नीचे आ जाएंगे यहां पर, और देखिए क्या कह रहे हैं गरुड़ जी से काकभूषण जी। मैंने पढ़ दिया पहले, सुनहु तात यह अकथ कहानी। अगले पेज पर इन दोनों चौपाइयों का अर्थ है। यहाँ कह रहे हैं गरुड़ जी को समझाते हुए काकभूषण जी कहते हैं, हे तात, यह अकथनीय कहानी सुनिए, यह समझते ही बनती है, कही नहीं जा सकती कि ईश्वर का अंश है जीव, अतएव वह अविनाशी है, चेतन है, निर्मल है और स्वभाव से ही सुख की राशि है। राशि का अर्थ होता है भंडार। आगे कह रहे हैं, सो माया बस भयो गोसाई, बंधियो कीर मरकट की नाई। जड़ चेतन ही ग्रंथि परि गई, यद्यपि मृषा छूटत कठिनाई। कह रहे हैं कि हे गोसाई, वह माया के बसीभूत होकर तोते और बानर की भांति अपने आप ही बंध गया। जीव कैसे बंधा? अपने आप ही।
इस प्रकार जड़ और चेतन में गांठ पड़ गई। यद्यपि वह ग्रंथि मिथ्या ही है, तथापि उसके छूटने में कठिनता है। और तब ते जीव भयउ संसारी, छूट न ग्रंथि न होई सुखारी। श्रुति पुराण बहु कहें उपाई, छूट न अधिक अधिक अरुझाई। तभी से जीव संसारी, संसारी का अर्थ है जन्मने और मरने वाला हो गया। अब ना तो गांठ छूटती है और ना ही वह सुखी होता है। वेदों और पुराणों ने बहुत से उपाय बताए हैं, पर वह गांठ छूटती ही नहीं, वरन अधिक उलझती ही जाती है। जीव हृदयम तम मोह विशेषी, ग्रंथि छूट किमी परई न देखी। अस संजोग ईस जब करही, तब हूँ कदाचित सो निरु अरई। कह रहे हैं जीव के हृदय में अज्ञान रूपी अंधकार विशेष रूप से छा रहा है, इससे गांठ देख ही नहीं पड़ती। अर्थात जीव अपने अंदर पड़ी हुई इस गांठ को देख ही नहीं पाता, छूटे तो कैसे? जब कभी ईश्वर ऐसा संयोग उपस्थित कर देते हैं तब भी कदाचित ही वह ग्रंथि छूट पाती है। ईश्वर जब संयोग करते हैं, इसका अर्थ है ईश्वर जब जीव पर दया करते हैं, तब ये जो गांठ है, गांठ कौन सी पड़ी है बात समझ में आई क्या? एक तरफ जड़ प्रकृति है और दूसरी तरफ चेतन जीवात्मा है जिसे जीव कहा गया है। इन दोनों में ये गांठ पड़ गई, मतलब ये जो जीव है ये जड़ जीव चेतन और जड़ प्रकृति के साथ जुड़ गया, गांठ पड़ी दोनों में। और ये गांठ कब खुलती है? जब दयानिधि कृपा करते हैं। कृपा कैसे होती है इनकी? इनकी कृपा होती है, ये ऐसा मार्ग दिखाते हैं कि पूर्ण सतगुरु की शरण में वो व्यक्ति चला जाता है और उस व्यक्ति को वो पूर्ण सतगुरु इस जड़ और चेतन का भेद बताते हैं। तो ये जो गांठ है ना, ये गांठ छूट जाती है और व्यक्ति भेद समझ जाता है। केवल समझने से बात नहीं बनती, उसे अपने जीवन में उतारता है और जब वो अपने जीवन में उतारता है तो उसका जीवन बदल जाता है। तब वो इस प्रश्न को लेकर के नहीं आता कि Aham brahmasmi तो मुझे आगे का पता क्यों नहीं है। जीव तो जीव है और ब्रह्म तो ब्रह्म है। तो मुझे लगता है कि शायद क्लियर हो गया होगा। वीडियो आपने देखा, इसके लिए आपका धन्यवाद। बहुत समय आपने निकाला है इस वीडियो को देखने के लिए, इसके लिए मैं आपका बार-बार धन्यवाद करता हूं। और यदि ये अच्छा लगा है आपको तो आप इसे शेयर कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर यदि नए हैं तो आप इसे सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। इन्हीं शब्दों के साथ एक बार फिर से आपका धन्यवाद।